अब मान लिया इसकी बात कर लिया, ये ठीक है, ये कितना हो जाएगा पाई बाई टू, ये ठीक है। एक चक्कर अगर ऐसे मारा, ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा two pi plus pi by two. मतलब बेसिकली अगर हम देखें तो ये वर्टिकल लाइन कहाँ पे है, इस हॉरिजॉन्टल के anti clockwise pi by two ज़्यादा है इसमें बस। तो ये अगर टू एन पाई है, ये ठीक है, पॉजिटिव नेगेटिव दोनों मिला के, एन तो नेगेटिव भी हो सकता है, तो इसको हम ऐसे बोल सकते हैं, इसी को सेकंड बोल लेते हैं। तो सेकंड का मतलब हम ऐसे बोल सकते हैं टू एन पाई के बाद पाई बाई टू और जोड़ दो, ठीक है। तो this is nothing but LCM लिया तो मैंने, आ जाएगा four n plus one into pi by two, सही है। Four n plus one into pi by two का मतलब क्या है, फोर एन प्लस वन का मतलब क्या है, ये हम एक्सप्लेन कर चुके हैं। फोर एन प्लस वन का मतलब क्या है, वो नंबर जिसको चार से डिवाइड करने पे एक रिमाइंडर आए, ठीक है। तो पाई बाई टू का मल्टीपल क्या होना चाहिए, ऐसा नंबर होना चाहिए जिसको हम चार से डिवाइड करें तो रिमाइंडर एक आना चाहिए। तो वो क्या होता है, जैसे वन ही हो गया, one into pi by two, या फिर five into pi by two, ठीक है, या फिर <clears throat> चार से डिवाइड करने पे एक रिमाइंडर आना चाहिए, मतलब चार के मल्टीपल से एक ज़्यादा, तो चार का मल्टीपल एक आठ होता है तो उससे एक ज़्यादा, चार का मल्टीपल फिर बारह होता है तो उससे एक ज़्यादा, इस तरह के। अब ये ध्यान रखेंगे नेगेटिव साइड पे, ये ठीक है, यहाँ पे माइनस फाइव नहीं आएगा यहाँ से कभी, ये ठीक है। जैसे मैं बोलूँ कि माइनस चार तो उससे एक ज़्यादा, तो माइनस थ्री हो जाएगा, तो नेगेटिव साइड पे ये ऐसे चलेगा minus three pi by four, ये ठीक है। या फिर मैं बोलूँ चार का मल्टीपल माइनस एट हो गया, उसमें एक जोड़ा तो minus seven pi by four, negative side पे ऐसे चलेगा। क्योंकि तुम खुद सोचो माइनस सेवन को हम कैसे लिख सकते हैं, माइनस एट प्लस वन लिख सकते हैं, रिमाइंडर तो पॉजिटिव ही होना चाहिए, तो ये तो प्लस वन हमेशा ही होना चाहिए, पॉजिटिव नेगेटिव तो यहाँ पे आएगा, ये ठीक है। ऐसा थोड़ा ना होगा पूरे फोर एन प्लस वन के आगे पॉजिटिव नेगेटिव थोड़ा लिखा है। तो मतलब इससे पहले वाले में तो क्या था कि थ्री पाई यहाँ पे है तो माइनस थ्री पाई भी था, ये अलग चीज़ है, ये ठीक है। या फिर इसमें अगर माइनस टू था तो प्लस टू भी था, वहाँ तो पाई था, यहाँ पे ऐसा नहीं है। यहाँ पे ऐसा नहीं कि फाइव पाई बाई टू है तो minus five pi by two भी है, माइनस फाइव पाई बाई टू यहाँ नहीं आएगा, five minus five by two तो नीचे चला जाएगा। यहाँ पे तो प्लस में, तुम तो ऐसे याद रखो कि कोई भी नंबर है, जैसे मान लिया मेरे को देखना है कि मान लिया minus one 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 pi by two, ये कहाँ पे आएगा, ये ऊपर आएगा या नहीं आएगा? तो माइनस वन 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 को तुम ऐसे करके देखो कि minus one one two plus one ऐसे लिखा है ये तो, ये ठीक है, ये तो चार से डिवाइड हो जाएगा, प्लस में बचना चाहिए माइनस में नहीं, तो प्लस वन बचेगा तो ये यहीं पे आएगा, ऊपर ही आएगा मतलब, क्योंकि प्लस वन बचना है। ठीक है, तो जो सेकंड वाला एंगल है that can be written as four n plus one into pi by two. तो अब कौन बचता है बस, अब ये वन हो गया, टू की बात हो गई, थ्री की बात हो गई, अब फोर की बात हो गई, ये ठीक है। इसमें इधर जाने की बजाय इसमें इधर चले जाते हैं क्लॉकवाइज, तो इसको हम ऐसे बोल सकते हैं कि यहाँ तक पहुँचे, यहाँ तक क्या हो गया टू एन पाई, फिर क्लॉकवाइज घूम गए, तो क्लॉकवाइज घूमने का मतलब क्या माइनस हो गया। तो अगर हम फोर्थ एंगल की बात करें तो टू एन पाई तक पहुँचे और फिर माइनस पाई बाई टू हो गया। ठीक है, एलसीएम लिया तो ये हो जाएगा four n minus one into pi by two. Four n minus one किस टाइप का नंबर है? ऐसे तो नहीं बोलेंगे कि ये उस टाइप का नंबर है जिसको चार से डिवाइड करने में रिमाइंडर माइनस वन आएगा, रिमाइंडर माइनस वन थोड़ा आता है। इसको तो हम ऐसे ही ले सकते हैं four n plus three times pi by two. ठीक है, जैसे फोर एन माइनस वन लिखा है तो इसको चार बनाया तो ये हो जाएगा four n minus four plus three. Four n चार से डिविजिबल है तो चार से डिविजिबल है तो इसको नया फोर एन बोल दिया, क्योंकि हम टाइप बोल रहे हैं, मैं कोई इक्वेशन सॉल्व नहीं कर रहा हूँ, इसीलिए तीन बार बराबर लगाए। फोर एन प्लस थ्री बोलो या फोर एन माइनस वन बोलो, सेम टाइप का नंबर आएगा। ठीक है, अब फोर एन प्लस थ्री में बोल सकते हैं, फोर एन प्लस थ्री किस टाइप का नंबर है? ये उस टाइप का नंबर है जिसको चार से डिवाइड करने पे रिमाइंडर तीन आए। सही है, सही है, चार से डिवाइड करने में रिमाइंडर तीन आए तो मतलब यहाँ से आ जाएगा थ्री पाई बाई टू। ठीक है, और सेवन पाई बाई टू। ठीक है, और फिर तो बस eleven pi by two, fifteen pi by two and so on. ठीक है, नेगेटिव साइड में आ जाएगा minus pi by two, minus five pi by two, ठीक है, एंड सो ऑन, ऐसे आ जाएगा। तो फाइनली अगर मैं समराइज करूं इन सभी पॉइंट्स को तो ऐसे आएगा। इस जगह पे कौन सा नंबर आएगा, टू एन पाई, ये ठीक है। इस जगह पे कौन सा नंबर आएगा, four n plus one into pi by two.
फिर इस जगह पे कौन सा नंबर आएगा? Two n plus one into pi, odd multiple of pi या इवन मल्टीपल ऑफ पाई। फिर इस जगह पे कौन सा नंबर आएगा? वो आएगा four n plus three into pi by two. ठीक है, अब तुम इसको बोलना चाहो तो ऐसे ही बोल सकते हैं कि four n minus one into pi by two, और उसी प्रकार से इसको अगर बोलना चाहो तो four n minus three into pi by two, ऐसे भी बोल सकते। सही है। मतलब पहले तो हमने देखा पाई का मल्टीपल है या पाई बाई टू का मल्टीपल है। अगर पाई का मल्टीपल है, ठीक है, तो वन और थ्री पे आएगा, सीधी सी बात है। उसमें वन पे आएगा या थ्री पे आएगा, बस ये देखना है कि इवन मल्टीपल है या ऑड मल्टीपल है। अगर इवन मल्टीपल है तो वन पे आएगा, ऑड मल्टीपल है तो थ्री पे आएगा। ठीक है, पहला चीज़। अगर पाई का मल्टीपल नहीं है तो फिर हमने देखा पाई बाई टू का मल्टीपल है। कोई भी एंगल की बात करें, इन चारों एंगल में से अगर हमें आइडेंटिफाई करना है, पाई बाई टू का मल्टीपल है। अच्छा, पाई बाई टू के मल्टीपल का ये मतलब नहीं कि पाई बाई टू के साथ मान लिया हमने चालीस लिखा है ऐसे, तो ये तो दो दो कैंसिल हो गया, ये तो बीस हो गया, तो ये तो पाई का मल्टीपल हो गया। कौन सा मल्टीपल हो गया? इवन। इवन है तो कहाँ पे आएगा? यहाँ पे वन पे। ठीक है, तो हम जब बोले ना पाई बाई टू का मल्टीपल है, तो यहाँ पे जब ऑड नंबर है तभी वो इन दोनों में से एक जगह पे आएगा। अगर यहाँ इवन हो जाए तो तो टू कैंसिल ही हो जाएगा, फिर तो वन और थ्री में से एक जगह आएगा। ठीक है, ये सेकंड है, फोर्थ। सेकंड और फोर्थ के बीच में हमें कैसे देखना है? सेकंड और फोर्थ के बीच में हमें ऐसे देखना है कि चार से डिवाइड करके देखा, पाई बाई टू के साथ जो भी नंबर आया उसको चार से डिवाइड करके देखा कि रिमाइंडर कितना बच रहा है। अगर रिमाइंडर वन बच रहा है तो ऊपर जाएगा, रिमाइंडर थ्री बच रहा है तो नीचे आएगा, मतलब फोर पे आएगा। ठीक है, और रिमाइंडर वापस नेगेटिव नहीं होता है, ये ध्यान रहना चाहिए। ये ठीक है। तो जैसे अगर हमने बोला ना क्वेश्चन आइडेंटिफाई, ये ठीक है, अमंग वन टू थ्री फोर, मतलब वन टू थ्री फोर जो हमने ऊपर डिफाइन कर रखे। तो जैसे पहले हो गया थर्टी वन पाई, सेकंड हो गया seventy three pi by two, third हो गया eighty pi by two, fourth हो गया एट्टी पाई, ये ठीक है, फिफ्थ हो गया seventy pi by two, sixth हो गया कुछ भी minus one one eight pi by two, ठीक है, सेवेंथ हो गया मान लिया फिर एट्थ हो गया, मान लिया one zero two five pi by two, ठीक है। अभी तो चलो इतना ही सॉल्व कर लेते हैं पहले तो। आंसर पहले का पाई का मल्टीपल है, ऑड है इवन है, ऑड है, ऑड है तो फिर इधर आएगा, थ्री पे आएगा, तो आंसर कितना हो गया थ्री। अच्छा एक गड़बड़ हो गया, वन टू थ्री फोर मिल जाएगा, तो ये मान लिया A B C D E F G H, तो ये ए का आंसर हो गया, ठीक है। बी पाई बाई टू का मल्टीपल है, है सेवेंटी थ्री को चार से डिवाइड किया, ठीक है, तो सेवेंटी टू निकल जाएगा, वन बचेगा, ठीक है। सबसे पहली बात तो ये ऑड है, ऑड है का मतलब क्या है कि दो पे या चार पे ही आएगा ये, ठीक है, इधर तो आएगा नहीं, टू टू तो कैंसिल हो नहीं पाएगा। उसके बाद हमने सेवेंटी थ्री को फोर से डिवाइड किया तो वन बचेगा रिमाइंडर, ठीक है, पॉजिटिव नंबर है, पॉजिटिव नंबर है, वन बचेगा तो ऊपर आएगा, तो मतलब क्या आएगा आंसर टू, मतलब यहाँ पे आएगा, ठीक है। एट्टी, एट्टी और ये तो ऐसे ही कैंसिल हो गया, तो कितना बचा फोर्टी, तो ये तो पाई का मल्टीपल बन गया, पाई का मल्टीपल बन गया तो या तो वन पे आएगा या थ्री पे आएगा। फिर हमने देखा इवन है ऑड है, तो इवन है तो फिर वन पे आएगा, तो सी का आंसर कितना हो गया वन। इवन मल्टीपल यहाँ आता है। फिर अगले वाला डी, तो directly even multiple of pi हो गया, वो भी वन पे, ये ठीक है। फिर ई, ये भी टू टू कैंसिल हो जाएगा, थर्टी फाइव आ गया, तो ये भी पाई का मल्टीपल बन गया, तो इवन है ऑड है, ऑड है तो फिर यहाँ आएगा, मतलब थ्री पे आएगा। ये वन है, ये टू है, ये थ्री है, इधर फोर है। ई के बाद कितना है एफ, इसमें भी टू टू कैंसिल हो जाएगा, तो कितना आ जाएगा ये, ये क्या कर दिया नाइन आएगा, सॉरी सही बोला है ना, हाँ। तो minus fifty nine pi, pi के साथ तो बस हमें ये देखना होता है इवन है ऑड है, चाहे वो पॉजिटिव है चाहे नेगेटिव हो, तो minus fifty nine, fifty nine फिर ऑड हो गया तो थ्री पे आ जाएगा, इसका आंसर भी थ्री, ये ठीक है। अब जी पार्ट आया, जी पार्ट में क्या है नेगेटिव है, ओ सॉरी पाई बाई टू ये, पाई बाई थ्री नहीं, पाई बाई टू है, ठीक है। तो पाई बाई टू के साथ ये ऑड नंबर लिखा है, ऑड नंबर लिखा है तो या तो टू पे आएगा या फोर पे आएगा। तो तुम ऐसे क्वेश्चन को ऐसे किया करो। चार से डिवाइड किया तो कितना आ जाएगा? ये ठीक है। मतलब ये ऐसे लिखा जाएगा बेसिकली माइनस थ्री ठीक है। तो ये माइनस थ्री तो नहीं माना जाएगा रिमाइंडर तो इसको तो हम ऐसे लिखेंगे इंटू फोर प्लस वन ठीक है तो ये तो चार का मल्टीपल हो गया। और मतलब तुम इसको ऐसे ही देख सकते हो कि अगर पॉजिटिव साइड है, ये ठीक है नेगेटिव को एक मिनट के लिए भूल जाओ। नेगेटिव में, जैसे पॉजिटिव साइड में तो हमने क्या बोला कि ऊपर कौन सा आएगा, जिसमें रिमाइंडर वन बचेगा, नीचे कौन सा आएगा, जिसमें रिमाइंडर तीन बचेगा। ठीक है, अगर नेगेटिव नंबर है तो नेगेटिव साइन को भूल जाओ, बचे हुए को डिवाइड करके देखो, और वन और थ्री उल्टा हो जाएगा। मतलब जैसे नेगेटिव है तो नेगेटिव को भूल गए, अब 123 को डिवाइड किया हमने ऐसी चार से चार से डिवाइड किया तो थ्री आएगा। ये ठीक है, अगर पॉजिटिव होता तो थ्री वाला नीचे आता, नेगेटिव है तो थ्री वाला ऊपर आएगा, बस रोल रिवर्स हो जाएगा। ये ठीक है, ऐसे याद रखो। तो ये कहाँ पे आ जाएगा, इसका आंसर कितना आ जाएगा, टू। ठीक है, फिर लास्ट में कितना आया, एच। इसमें क्या है, पॉजिटिव है नेगेटिव है, पॉजिटिव है। पॉजिटिव है तो वन पे ऊपर, मतलब रिमाइंडर वन पे ऊपर, रिमाइंडर थ्री पे नीचे। तो इसमें अगर मैंने ट्वेंटी फाइव को डिवाइड किया तो ट्वेंटी फोर चला जाएगा, एक बचेगा, तो रिमाइंडर वन आया, वन आया तो ऊपर, ऊपर है तो मतलब इसका आंसर भी टू यही आएगा। तो यही आंसर हो गया इसका।